खतरा इसकी वजह से क्या हो रहा है?
अमित, मैं ये समझना चाह रही हूँ कि ये जो दो मकान हमारे दर्शक जो देख रहे हैं, इनके बीच में एक गैप था और वो पीछे पहाड़ तक दिखते थे।
खतरा ये है कि नुकसान कंपाउंड हो सकता है। जी
जरा फुल फ्रेम में वो तस्वीरें भी रखिए। और इन्हीं दो मकानों की आज स्थिति हमें जरा दिखाई है, क्योंकि समझा जाए कि किस तरीके के हालात वहां पर हैं। ये दो इमारतें जिनके बीच में पहले अमित बता रहे हैं गैप था, लेकिन वो धीरे धीरे दरार बढ़ती गई और वो मकान एक तरफ चिपकते चले गए, है ना अमित? अगर ऐसी ही तस्वीरें हैं तो क्या इन मकानों को भी चिन्हित किया गया है? ये जो मकान आप दिखा रहे हैं, होटल जो तोड़े जाएंगे, खतरा तो इन मकानों पर भी हो सकता है, क्योंकि अगर थोड़ी सी कंपन, वाइब्रेशन इन घरों को भी नुकसान पहुंचा सकती है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल अर्पिता, इनफैक्ट मैं दूसरे एंड पे जाके थोड़ा आपको कोशिश करूंगा आपको तस्वीर दिखाऊं कि ये जो सवाल आप कह रही हैं ये सच में बहुत बड़ा डेंजर है। देखिए होटल उस तरफ है, दूसरे छोर पे जो एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, उसके फाउंडेशन को देखिए, इसके हालत को आप देख के समझ जाएंगी कि जो आप सवाल उठा रही हैं वो सवाल बिल्कुल वाजिब है, बिल्कुल सही है कि खतरा असल में बढ़ेगा जब ये ट्रेमर्स क्रिएट होंगे, कंपन क्रिएट होगा, जब इन बिल्डिंग्स को तोड़ा जाएगा तो उसके बाद कहीं ना कहीं खतरा बढ़ेगा। मैं इस तरफ आ रहा हूं, इस छोर पे आ रहा हूं ताकि आपको नीचे का पूरा टेरेन दिखा पाऊं।
जब वो दिखा।
और पता जहां जो सवाल आप उठा रही हैं वो सवाल बिल्कुल वाजिब है और वो खतरा बहुत बड़ा है इस वक्त जो जोशीमठ पे बना हुआ है। नीचे जो बिल्डिंग्स हैं यहाँ पे आठ से दस मकान हैं, हमने वहां से भी ग्राउंड रिपोर्टिंग की है। उन आठ से दस मकानों में वहां पे पिलर्स इस वक्त टूट गए हैं, पूरी तरह से पिलर्स ध्वस्त हो गए हैं, प्रोटेक्शन वॉल ध्वस्त हो गया है और जो फ्लोर होता है फ्लोर टूट गया है। और ये दाहिने एंड के मकान जिनमें आपको एक दो लोग छतों पे जरूर दिख रहे होंगे, ये इस वक्त सेफ है, लेकिन जब इन बिल्डिंग्स को तोड़ा जाएगा तो मलबा किस तरफ गिरेगा ये बहुत बड़ा सवाल होगा, क्योंकि अनस्टेबल बिल्डिंग्स हो गई हैं ये और इसकी वजह से बहुत खतरा कंपाउंड होने का के चांसेस बढ़ते जाएंगे। आ, मैं देख सकता हूं जो मलारी के आ, होटल के मालिक हैं वो भी यहाँ पे इस वक्त खड़े हैं और लोगों से बात कर रहे हैं। आ, सर, आज ध्वस्तीकरण की कार्रवाई माउंट व्यू की शुरू हो रही है, आप भी खड़े हैं, क्या आपको लगा था कि इसको रिपेयर कर पाएंगे आप?
सर, सबसे पहली बात तो यह है कि मेरे होटल पे आंशिक दरार है, बिल्कुल होटल बिल्कुल सही है, आप देख सकते हैं। एक तो जो दो होटल मिल रहे हैं वहाँ पे दीवार फूल गई है, जहाँ मैं नीचे घर में रहता हूँ, जहाँ मेरा घर है, परिवार रहता है, वहाँ पे किचन और दो बाथरूम में क्रैकिंग आ गई। बाकी होटल में आप जा सकते हैं, कहीं कुछ नहीं है। मेरा होटल
नहीं, लेकिन स्ट्रक्चर तो अनस्टेबल हो रहा है ना, धीरे धीरे गैप बढ़ता जा रहा है, पीछे की तरफ झुक रहा है ये होटल और माउंट व्यू भी दरार जो है वो बढ़ रही है, तो खतरा तो है ही ये वाल बना हुआ।
सर, मैं ये बोलूं कि जनहित के लिए अगर इससे नुकसान हो रहा तो तोड़ दिया जाए ना, लेकिन मुझे कम से कम सूचना दे दी, दिया जाए, नोटिस दे दिया जाए, बिल्कुल नहीं मिला।
आपको सूचना नहीं मिली है, नोटिस नहीं मिला है।
और मैं तो ये भी कह देना चाहता हूँ, मेरा आर्थिक मूल्यांकन कर दिया जाए और मेरे को निपटा दिया जाए। मुझे मारने के लिए रोका जा रहा है हमको, परिवार को। यहाँ हमारे आर्थिक मूल्यांकन कर दिया जाए तो हमको जाने दिया जाए।
कॉम्पनसेशन की कोई चर्चा नहीं हुई इस बात को लेकर आप चिंतित?
कोई चर्चा नहीं, कोई बात नहीं, किसी अधिकारी से हमारी किसी से कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है,
हम्म हम्म। तो आप कह रहे हैं कि जो आपदा का नोटिस है जिसके तहत इसको तोड़ा जा रहा है दो होटलों को, वो आपको नहीं मिला है,
नहीं मिला, नहीं मिला। हमारे को एक नोटिस मिला कि आपके होटल में जो है यात्री सत्ताईस तारीख अगले अगले बारहवां महीने दिसंबर में सत्ताईस तारीख को एक नोटिस आता है, आप यात्री नहीं रोक सकते हैं, नहीं रोकना चाहिए।
परमिशन विड्रॉ कर ली गई।
हाँ,
अभी किस तरह के कंपनसेशन की उम्मीद कर रहे हैं आप?
हम तो ये बोलते हैं भाई जो बद्रीनाथ के तर्ज में जो हमारी मार्केट रेट है उसका चौगुना करके हमको निपटा दे, दिया जाए, क्योंकि हमारी जिंदगी का सवाल है, हमारे रोजगार का सवाल है।
हम्म तो अर्पिता, ये ठाकुर सिंह राणा हैं जो मलारी होटल के ओनर हैं, उनका कहना है कि उनको कोई नोटिस नहीं दिया गया है, कोई इंटीमेशन नहीं दिया गया और बिना उन्हें बताए जो डिमोलिशन की कार्रवाई है वो शुरू कर दी गई है। और ये तमाम तरह के आपको ग्रीवेंसेस देखने को जरूर मिलेंगे, क्योंकि ये वो परिवार है जिन्होंने अपने जीवन भर की पूंजी लगा दी है इन होटल्स, इन प्रॉपर्टीज को बनाने में। अब वो प्रॉपर्टी जब ध्वस्त की जा रही है तो उनको नोटिफिकेशन तक नहीं दिया गया, नोटिस तक नहीं दिया गया, तो निश्चित रूप से वो इस वक्त घबराए हुए हैं और उनके जहन में सवाल बना हुआ है कि कंपनसेशन का क्या होगा। बिल्डिंग तो गिरा दी जाएगी, लेकिन कंपनसेशन का क्या होगा? क्या उनको कोई राहत मिलेगी, कोई इकोनॉमिक पैकेज मिलेगा ताकि वो जिंदगी को दोबारा शुरू कर पाए? तो इस तरह के कई सारे सवाल जोशीमठ के लोगों पर इस वक्त बना हुआ है और एक तरफ डर का माहौल है, खौफ का माहौल है।